जोहार, नमस्कार। एक तरफ जहां आजसू पार्टी के सुप्रीमो सुदेश महतो झारखंड नवनिर्माण संकल्प सभा आयोजित कर रहे हैं और दूसरी तरफ सिल्ली के ही युवा नेता और आंदोलनकारी झारखंड नवनिर्माण पदयात्रा और न्याय पदयात्रा के नाम से जो है प्रोग्राम कर रहे हैं। अब दोनों जो है झारखंड के नव निर्माण को लेकर, यानी जो झारखंड का जो निर्माण हुआ, झारखंड का जो गठन हुआ, उसमें कहीं ना कहीं उसके उद्देश्य में जो उसकी पूर्ति होनी थी वो नहीं हुई और उसको लेकर के नए सिरे से अब झारखंड नवनिर्माण, यानी जो संकल्प 24 साल पहले जो लिए गए थे उसकी पूर्ति नहीं हुई। तो इस लिहाज से देवेंद्रनाथ महतो की जो पदयात्रा है और वो जो कह रहे हैं कि किसके चलते और किन नेताओं के चलते जो है झारखंड गठन का जो संकल्प था उसकी पूर्ति नहीं हुई, तो वो बात तो समझ में आती है और लोग समझ भी रहे हैं। खासकर युवा और जो छात्र हैं वो अपने भविष्य के साथ अगर इसको जोड़ कर देखते हैं तो वो बहुत दूर तक इस बात को समझ पाते हैं कि कैसे दूसरे राज्यों की तरह यहाँ भी जो है परिवारवाद का रोग लग गया और तमाम तरह की चीज़ें सिर्फ सत्ता हस्तांतरित और सत्ता में बने रहने की कवायद की कोशिश की गई और उसमें जो है समय निकलता गया। लेकिन आजसू पार्टी के सुप्रीमो यदि सुदेश महतो इस तरह के प्रोग्राम करते हैं तो उनसे बहुत तेरे सवाल किए भी जा रहे हैं और किए जाते रहेंगे चुनाव, विधानसभा चुनाव के दौरान भी विभिन्न नेताओं के द्वारा। जैसा कि झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो तो पूछ ही रहे हैं, लेकिन देवेंद्रनाथ महतो सिल्ली की पदयात्रा में झारखंड नवनिर्माण पदयात्रा और न्याय पदयात्रा में इस बात को अधिक उठा रहे हैं और केंद्रित करके उठा रहे हैं सुदेश महतो को लेकर कि आखिर उन्होंने क्या काम किया, आखिर उन्होंने इस क्षेत्र को लेकर, या अगर क्षेत्र को ही अगर माना जाए विकास का कोई एक मापदंड, एक एक विकास का एक नज़रिया के रूप में देखा जाए कि एक क्षेत्र के विधायक के तौर पर सुदेश महतो ने क्या काम किया, तो वहाँ पर जिस तरह से समस्याएं बता रहे हैं तो सुदेश महतो को तो सबसे पहले देवेंद्रनाथ महतो को जवाब देना चाहिए था कि हमने ये किया जो पहले यहाँ नहीं था। जिस तरह से सुदेश महतो कहते हैं कि उनके विधायक बनने के पहले सिल्ली की अवस्था बहुत ख़राब थी, यानी वहाँ इस तरह से कुछ भी नहीं था और उनके आ, आने के बाद भी जो है वो विकास हुआ और जो विकास हो रहा है। लेकिन उसी विकास के क्रम में जिस तरह से वहाँ पर समस्याएं गिना रहे हैं देवेंद्रनाथ महतो, तो लग रहा है कि आखिर जो विकास सुदेश महतो को दिख रहा है, वो विकास क्यों नहीं देवेंद्रनाथ महतो को दिख रहा है। और यदि देवेंद्रनाथ महतो को जो विकास और समस्याएं गिना रहे हैं साथ में जोड़कर कि कहाँ विकास की कमी है, कहाँ किन किन समस्याओं को लेकर सुदेश महतो ने ध्यान नहीं दिया, तो उसको लेकर उनकी बात भी सुनी गई और समझी गई। और उसी का नतीजा है कि पिछले लोकसभा चुनाव में उनको लगभग सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में पचास हज़ार का लीड मिला वोट के तौर पर। तो अब दोनों नेताओं के इस जो स्लोगन हैं और जो प्रोग्राम हो रहे हैं और उसमें युवाओं को केंद्रित करके युवाओं को ही मूल रूप से अपने पास खींचने और आकर्षित करने के लिए जिस तरह से दोनों की तरफ से, सुदेश महतो की तरफ से भी झारखंड नवनिर्माण संकल्प लिया जा रहा है और दूसरी तरफ झारखंड नवनिर्माण न्याय पदयात्रा, न्याय के लिए माने झारखंड नवनिर्माण को लेकर जिस तरह से काम करना है तो उसका संकल्प ले रहे हैं देवेंद्रनाथ महतो की यदि उनकी पार्टी की सरकार सत्ता में आती है, यानी झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा की सरकार बनती है, तो उसमें किस तरह से जो अन्याय हुआ है लोगों के साथ पिछले 24 साल में राज गठन के बाद, उन सभी को न्याय दिलाया जाएगा। और दूसरी तरफ नए सिरे से फिर वो सुदेश महतो झारखंड नवनिर्माण संकल्प ले रहे हैं। तो बहुत दोनों में जिस तरह का फ़र्क दिख रहा है, अब यह तो वहाँ के वोटरों का मूल रूप से काम है कि इन चीज़ों को किस रूप में ले रहे हैं, कैसे समझ रहे हैं। लेकिन सुदेश महतो से जो बहुत तेरे सवाल पूछे जाएंगे कि 24 साल के राज गठन में कहीं ना कहीं सुदेश महतो की सहभागिता रही है, खासकर सत्ता पक्ष में और विपक्ष की भूमिका में भी। तो एनडीए विपक्ष की भूमिका में भी है, तो दोनों भूमिका बहुत बड़ी भूमिका होती है। सत्ता अगर भाजपा सत्ता में सत्रह साल लगभग रही है और सात आठ साल विपक्ष में भी अगर भाजपा बैठी है और उस गठबंधन के सहयोगी के तौर पर आजसू पार्टी भी रही है, तो विपक्ष की भी भूमिका होती है कि आपने किस रूप में काम किया और क्या नहीं किया, और उसको भी बताना है। तो अब देखना है कि ये झारखंड नवनिर्माण को लेकर जो राजनीति शुरू हुई है और किनकी राजनीति में कितनी गहरी पैठ है और इस गहरी पैठ को लोग, राज्य की जनता, स्थानीय लोग और ख़ासकर जो है युवा और छात्र जो हैं, इन नेताओं की बातों को किस रूप में लेते हैं और समझते हैं, ये देखना है। लेकिन इतना तो सत्य है और इतना तो सच भी लग रहा है कि बहुतेरे सवाल जो सुदेश महतो से होंगे, फिलहाल देवेंद्रनाथ महतो से नहीं होंगे, क्योंकि देवेंद्रनाथ महतो को उस तरह से न तो अभी विधायक बने हैं, उनका तो पूरा जद्दोजहद और संघर्ष सिर्फ महज एक विधायक बनने के लिए है, जबकि सुदेश महतो जो है उप मुख्यमंत्री के तौर पर भी रहे हैं, विधायक के तौर पर तो लगातार वर्षों बरस से हैं ही, दशकों से हैं, मतलब दो दशक तो हो ही गए विधायक के तौर पर अगर देखा जाए इधर उधर करते हुए तो लगभग दो दशक हो ही जाते हैं। और उसके पहले से उनकी राजनीति रही है, लगभग नब्बे के दशक से उन्होंने युवा के तौर पर उन्होंने राजनीति की शुरुआत की थी। तो उनकी भूमिका और उनसे उनकी ज़िम्मेदारी बहुत अधिक हो जाती है देवेंद्रनाथ महतो की तुलना में। और उस सिलसिले में अगर उसको कहीं ना कहीं एक जोड़कर कड़ी के तौर पर देखा जाए तो उनसे सवाल बहुत तेरे होंगे और उन सवालों के कितने जवाब सुदेश महतो दे पाते हैं, यह तो देवेंद्रनाथ महतो अपनी सभाओं में गिना रहे हैं और उन सभाओं में और पदयात्राओं में उनको जो है वो उस तरह से समर्थन भी मिल रहा है। लोग ताली बजा करके उनके सवालों को कहीं ना कहीं देख रहे हैं और उसमें कहीं ना कहीं उम्मीद भी बांध रहे हैं कि संभव हुआ तो कुछ बेहतर कर पाएंगे देवेंद्रनाथ महतो। लेकिन जहां करने का मौका सुदेश महतो के लिए था, अगर उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया तो फिर सवाल जो बहुत तेरे जो सवाल हो जा रहे हैं उसमें सुदेश महतो को आखिर जवाब देना होगा और फिर किन किन सवालों का जवाब देना होगा यह भी उनको तय करना होगा। यह ठीक है कि चुनाव के दौरान जिस तरह से वोटरों को लुभाने के लिए तरह तरह के प्रोग्राम होते हैं और प्राय सभी पार्टियां करती हैं, कर रही हैं, लेकिन सुदेश महतो से जो सवाल होंगे वो अलग होंगे। और चूँकि झारखंड नवनिर्माण की बात है और संकल्प का मामला है और भाजपा से अलग है, यानी इनकी पार्टी यानी आजसू पार्टी की तरफ से इस तरह के आयोजन किए जा रहे हैं, उसमें भीड़ भी आ रही है, जिस रूप में भीड़ आनी चाहिए उस रूप में उनके हिसाब से अच्छी खासी भीड़ आ रही है। तो उसमें देखना होगा कि अब कितने संतुष्ट कर पाते हैं युवाओं को और छात्रों को और तमाम तरह की नियुक्ति प्रक्रिया को लेकर जिस तरह से अनियमितता और तरह तरह के जो है वो परेशानियों से युवा और छात्र जूझ रहे हैं। तो अब इन सवालों के घेरे में एक तरफ युवाओं का भविष्य है, छात्रों का भविष्य है, दूसरी तरफ जो है संकल्प की घोषणाएं हैं, बार बार संकल्प लेने की घोषणाएं हैं और इन संकल्पों से सिर्फ वे लोग सत्ता में आ जाते हैं जो राजनीति करते हैं, लेकिन युवाओं की समस्याएं, युवाओं का जीवन और युवाओं के साथ जो लगातार खिलवाड़ होता है वो लगातार खिलवाड़ ही होता रहता है। कुछ लोग निश्चित रूप से इस पूरे जद्दोजहद में नौकरी पा जाते होंगे, लेकिन अधिकांश युवा हैं जो है अपनी परेशानियों में जूझते हुए ही जीवन व्यतीत करते हैं। जोहार, नमस्कार।